हालू फ्रेंद्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर आज हम बनाने वाले हैं स्पेसल ठेले वाली चाट की रिस्पी जिससे हम बिल्कुल उसे स्टाल में बनाएंगे जैसा की हम बाहर जाकर खाते हैं बिल्कुल तीखी चटपटी और स्वादिष्ट बनने वाली है हमारी चाट तो फिर देर किस बात की चलिए शुरू करते हैं आज की मज़ेदार रेश्पी मटर की तीखी वाली चाट तो उसके लिए यहां मैंने ये मटर ली हुई है जिसको सिंपल सा खाली बॉयल कर लिया है नमक डाल कर और ये लिए हैं उबले हुए आलू कटी हुई प्याज टमाटर ये हैं इमली का पानी जिसको दो घंटे पहले भीगा कर रख दिया था और उसके बाद उसका पल्प सारा निकाल लिया और इसमें सिर्फ काला नमक और थोड़ा सा भुना हुआ जीरा डाला है और उसके लिए हमें चाहिए ये पापड़ी जिसको घर पे ही बनाया है इसको कैसे बनाना है इसके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है आप उसे चेक कर लिजेगा और हमको चाहिए थोड़ी सी हरी मिर्च और कटा हुआ अधरक थोड़ा सा गैस पे तावे को चड़ा दिया है और अब ये बिल्कुल गरम हो गया है इस पे हम डालेंगे टू टेबल स्पून ओयल और इसको हम अच्छे से चारु तरह ग्रीस कर लेंगे तेल जब गरम हो जाए तब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा जीरा और इसको हम चला लेंगे अब हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी हरी मिर्च और अधरक उन सभी तीजों को हम थोड़ा देर भूनेंगे आप धूदा स्वेटायी आप जूदेगे प्यास तो थोड़ा देवली इना जैयाधे हैं जर देलतेती समक्राइब हैम इसमे ढालेंगे हुदो समर一種 मजविक और हाभी है माले 10 टिजा के इसे आलू डालेंगे एक मिनाट तक सभी मसालों को भूनने के बार अब हम इसमें हैट करेंगे मतर का यह चुला जो मैने बिनाया था इसको हम हैट कर देंगे मतर के साथ भी एक दो मिनाट हम अच्छे से भून लेंगे और उसके बाद यह जो पापड़ी है इसको हम ऐसे रस्ट करेंगे हातों से दो चार और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे अब हम पापड़ी को भी इसके साथ मिक्स कर देंगे सभी मसालों के साथ और इसमें अब हम डालेंगे यह इंडली का जो पानी है इसको हम इसमें डाल देंगे तीन से चार चमत इसमें डाल दें और मिक्स कर देंगे इन सभी चीजों को हम अच्छे से ऐसे इस तरीके से मिक्स कर देंगे आज को फ्लेम को हम हाई कर देंगे और सभी चीजों को अच्छे से मिक्स करेंगे स्वात के अनुसारिस में हम नमक डाल देंगे और नमक को भी मिक्स कर देंगे यह हमारा बिल्कुल चार्ट बनकर रेडी हो गया है अब हम इसको सब करेंगे इसको हम इसमें निकाल लेके हैं प्लेट में अब हम इसको गार्निश करेंगे उसके लिए सबसे पहले हम उपर से डालेंगे प्याज पापड़ी को हम हाथों से क्रस्ट कर लेंगे और उपर से डाल देंगे अब हम उपर से इसमें डालेंगे हरी धनिया और इमली का जो पानी बनाया था उपर से इसको डाल देंगे अब मीठी चटनी खाना चाहें तो इसमें मीठी चटनी भी डाल सकते हैं अब हम इसमें उपर से डालेंगे थोड़ा सा धनिया पाउडर और थोड़ा सा इसमें हम डालेंगे उपर से लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा इसमें हम उपर से अध्रक के लच्छे डाल देंगे और हमारी ये special chart बनकर ready हो जाएगी तो friends आज की हमारी ये special chart वाली recipe बनकर complete हो गई है आप इसको फ्लीज घर में जरूर ट्राइ करिएगा ये खाने में बहुत टेस्टी लगती है इसको बना कर खाकर मुझे को बताइगा कि आपको ये मेरी recipe कैसी लगी और अगर आपको मेरी recipe पसंद आए तो please एक like, share और subscribe करना मत भूलिएगा धन्यवाद